तो ये जो आप हमारे पीछे देख रहे हैं ये है सब्दर जंग का मगबरा और इसे के अंदर उनकी जो बेगमती दिल्ली का सबसे उचा मगबरा बना है करीब 9 मंजिल का मगबरा बना हुआ है ये उपर वाले हिसे में देख सकते हैं काफी खुपसूरस सी डिजाइन उस समय क हमें देखने को मिल रही है और देख सकते हैं मीचे काफी सुन्दर सी डिजाइन हमें देखने को मिल लिए फूल पर्तियों भी देख सकते हैं लाग तो सब्दर जंग का जन्म 1708 इसमें फारस के एक जाने माने परिवार में हुआ था और सब्दर जंग का जो असली नाम था दोस्तों तो फिल हाल हम आज चुके हैं दिल्ली के एक और एतियासे किसमारक की ओर तो फिल हाल अभी मैं जिजगा ख़ड़ा हूँ ये है सब्दर जंग का मकवरा जिसे 1754 इसमी में उनके बेटे सुजाउद दौला के द्वारा बनाये गया था सब्दर जंग मुगल सासक के पिर्धान मंतरी धुआ करते थे तो आज हम जानेंगे इस खुशुरत से मकवरे का इतिहास और देखेंगे इस खुशुरत से मकवरे को तो उससे पहले हम इस मकवरे का भार का नजारा आपको कराते हैं यह है इसका इंट्रीगेट तो यहीं से अभी हम इंट्री करेंगे इस मगबरे के लिए सामनी आपको मगबरा भी देखने को मिल रहा होगा देख सकती हैं काफी तुशुरत सा गेट बना हुआ है भार वाले हिस्से का और यह वाले हिस्से में आप देख सकते हैं यह मजद जहां पर आज भी नमाज होती है जुम्हे वाले दिन और भार वाले कुछ रूम कुछ का चाप देख सकते हैं यह उस समय की आराम गाहुआ करत बहुते थे फ़लो से जो आज के समय में भी हमें देखने को मिल रहे हैं 300 साल को बाद भी तो काफी खुबसूरत सी डिजाइन इसमें उकेड़ी गई थी या देख सकते हैं, यह पर बास्चार लोगों आया करते हों तो यहीं से उनको उपर फोल भी बरसाया करते होंगी तो सा तो यह है सामने मगवरा तो सामने आप देख सकते हैं यह है मगवरा सदर्जंका तो इस साइड में आप देख सकते हैं जो चार गार्डन यानि चार बाग बने हुए जिसे मुगल गार्डन भी कहा जाता है तो चारो साइड में मगवरे के चारो साइड में आपको गार्डन यानि की बाग देखने को मिलेगा तो इस साइड में हम देखेंगे जो उनका आरामगा हुआ करता थे यानि की बास सब पसंद वो हमें इस साइड में देखने को मिलेगा जहां पर वो आराम किया करते थे मकबरे के सामने वाले हिस्से में हमें बहुत ही बड़ा सा फाउंटेन देखने को मिल रहा है काफी लंबा फाउंटेन है हमने ऐसा फाउंटेन पहले ही बार दिखा है किसी मकबरे में इतना बड़ा फाउंटेन जब ये चला करता होगा fountain उस समय में तो काफी खूपसूरत नजारा हुआ करता होगा तो देख सकते हैं काफी खूपसूरत सा बना हुआ है इसके अंदरी underground ही पानी आने का रास्ता हुआ करता होगा देख सकते हैं पाइप बगेरा लगा हुआ है इसमें तो जो नैचुरूरी तरीके से चला करते थे उस समय में तो सब्दर्जंग का जन्म 1708 इसमें फारस के एक जाने माने परिवार में हुआ था और सब्दर्जंग का जो असली नाम था मिर्जा मुकीम अबू फजल मंसूर खान उनका असली नाम हुआ करता था तो सब्दर्जगन 1722 इसमें में भारत आये थे उसके बाद में उस समय के जो अंतिम मुगल सासक मौमद शाह हुआ करते थे उन्होंने 1748 इसमें में उनको यहां पर प्रिधान मंत्री यानि की वजीर के रूप में गोशित कर दिया था तो अभी हम चलते हैं मक्वरे की ओर और देखाएंगे इस मक्वरे की खुबसूरती को तो फिलहाल अभी हम आच चुके हैं मक्वरे के काफी करीब तो यह जो आप हमारे पीछे देख रहे हैं यह है सब्दर्जग का मक्वरा और इसी के अंदर उनकी जो बेगम थी उनकी भी कबर बनी हुई यानि कि दौनों की कबर इसी के अंदर बनाई गए थी और देख सकते हैं काफी सुन्दर सी डिजाइन इसमें हमें देखने को बिल नहीं है इस पूरे के पूरे मगवरे में सफे संगे मरमर प्लस लाल बलुआ पत्थर का प्रियोग हुआ है इस पूरे मगवरे में पूरा का पूरा मगवरा मुगल शैली में बना हुआ है तो देखे आप काफी सुन्दर सी चार जो मीनारे हैं, साइडों में आप देख सकते हैं, चारों साइड में आपको देखने को मिलेगी, उपर वाले हिस्से में आप देख सकते हैं, सफेज संगे मरमर की गुम्मद हमें देखने को मिलेगी, काफी बड़ी जो डिजाइन है, व तो यहीं से अभी हम ऊपर चलेंगे इस मख ब्रेक लिए हैं तो 1748-182 से लेकर 1753-182 के ये प्रधान मंत्री रहे मुगल समय के 1753 में युद्ध हार जाने के बाद में उनको दिल्ली से यानि की निकाल दिया गया था और 1754 में उनके मर जाने के बाद में उनके बेटे ने सुजाओ दौला ने इस पूरे मखबरे का निर्मार कराया था तो अभी हम चलते हैं इस मखबरे के अंदर वाले हिस्से में आईए पिलहाल अभी हम आचुके हैं मगवरे के अंदर वाले हिस्से में तो देख सकते हैं सामने ही हमें मगवरा देखने को मिलना है सब्दर जंक का और यह देख सकते हैं यह काफी सुन्दर सी डिजाइन इस मगवरे के इंट्री गेट पर हमें देखने को मिल रही है तो उस समय की जो मुगल शैली हुआ करती थी उसी सैली में पूरा का पूरा मगवरा बना हुआ है ये देख सकते हैं कुछ डायमंड कट की शैली काफी सुन्दर सी डिजाइन मुगल काल में चला करती थी देख सकते हैं काफी सुन्दर सी महराब तो ये जो आप देख रहे हैं ये है सब्दर जंका मगबरा, सफेश संगे मरमर का पूरा का पूरा मगबरा बना हुआ है और काफी सुन्दर सी डिजाइन भी इसमें हमें देखने को मिल रही है दिल्ली का सबसे उचा मगबरा बना है, करीब नौ मंजिल का मगबरा बना हुआ है उपर वाले हैसे में देख सकते हैं काफी खूपसूरस सी डिजाइन उस समय की हमें देखने को मिल रही है और देख सकते हैं कुछ चज्जे हैं वालकनी हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं तो काफिर सुन्दर बना हुआ है डिजाइन देख सकते हैं उसी समय की डिजाइन भी हमें देखने को मिल रहे हैं एख देख सकते हैं नीछे काफी सुंदर सी डिजाइन हमें देखने को मिल रही है। उस समय में, तो इसमें अंदर आने के चार गेट आपको देखने को मिलेंगे, इस मगबरे के अंदर पहला गेट आप यहाँ देख सकते हैं, दूसरा आप यहाँ देख सकते हैं, इसी तरीके से चार इंट्री गेट है इस मगबरे के अंदर आने के, तो देख सकते हैं काफी को मिल नहीं है यह पूरे के पूरे मोगल गार्डन है यानि कि चार बाग शैली में बना हुआ है यह पूरा गार्डन और यह है मगवरा कि अज़ा है कि यहां आप देख सकते हैं यहां पर हमें कुछ और यानि की फांटेंड जो हुआ करता होगा उस है में यहां पर चला करता होकाerek अमें देखने को मिल ला है तो फिल्हाल अभी खाली है बास्षा यहीं पर रुका करते होंगे अपना समय भी बिताया करते होंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर सामने हमें काफी बड़ा सा मंच देखने को मिल रहा है यहाँ पर उस समय में कोई प्रोग्राम हुआ करते होंगे इस मंच की ऊपर और सामने वाले हिस्से में देख सकते यहाँ पर रमे एक काफी खुशूरत सी जो महराब्रावे हैं वो देखने को मिल रही हैं और उसमें काफी सुन्दर सी डिजाइन भी शायद उस समय बास्टा यही पर बैठा करते होंगे और नजारा किया करते होंगे यहाँ की जो प्रोग्राम हुआ करते होंगे पीछे वाले से में हमें काफी सुन्दर सा जो सब्दर्गंज सा मक्वरा है वो देखने को मिल रहा है फाइनल दोस्तों हमारा इस मक्वरे का वीडियो हो चुका है कमप्लीट तो अभी हम मिलते हैं अपने नैक्स वीडियो में तब तक्क लिया अपना ख्याल लखें अगर आप मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जो कि आपको हर एक वीडियो की notification मिलती रहे तो मिलते हैं अपने next वीडियो में जै हिन्द जै भरत